जिन घरों में अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं, वहाँ नेवले की मूर्ति रखने से कलह खत्म होती है। इससे परिवार के लोगों के बीच संबंध बेहतर बनते हैं। वास्तुशास्त्र के मुताबिक नेवले को भगवान विष्णु का प्रतीक माना जाता है, इसलिए जिन घरों में इसकी मूर्ति रखी जाती है, वहाँ रहने वाले लोगों की तरक्की होती है। मार्ग में जाते समय यदि कहीं नेवला दिख जाए तो जहाँ पर से वह जा रहा है, उस स्थान से मिट्टी लेकर उसे अपने कैश बॉक्स में डाल दे। सदा आपकी तिजोरी धन से भरी रहेगी। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में नेवले की मूर्ति रखने से न सिर्फ माँ लक्ष्मी बल्कि भगवान विष्णु की भी कृपा मिलती है। इससे घर में बरकत होती है और घर में खुशहाली आती है। कहते हैं कि नेवले की मूर्ति को घर के पूर्व दिशा में पूजा के स्थान पर रखने से घर में धन्य धान्य की बढ़ोतरी होती है। इससे माँ लक्ष्मी का घर में हमेशा वास बना रहता है। जिन लोगों के पास पैसा नहीं टिकता, उन्हें अपने घर में नेवले की मूर्ति को सोने या चांदी के सिक्कों के ऊपर रखना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। नेवले की मूर्ति को लाल कपड़ा बिछाकर रखने से भी घर में धन की वृद्धि होती है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। अगर प्रवेश द्वार के पास नेवले की मूर्ति रखी जाए तो घर में खुशहाली आएगी। चूँकि ये सकारात्मकता बढ़ाता है, इसलिए इसे रखने से परिवार में खुशहाली का माहौल होगा। नेवले की मूर्ति को रोजाना धूप बत्ती दिखाने से घर में समृद्धि आती है। इससे परिवार के सदस्यों की तरक्की होती है। अगर उनके जीवन में कोई बाधा आ रही है तो इससे भी छुटकारा मिल जाता है। वास्तु के अनुसार नेवले की मूर्ति को जमीन में सीधे रखने के बजाय इसे हरे या काले रंग के पत्थर पर रखा जाए तो ज़्यादा लाभ होगा। इससे घर में मौजूद नकारात्मकता दूर होगी। दोस्तों, नेवले से जुड़ी यह जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।